दो कारण है, दो कारण की वजह से ये प्रॉब्लम होती है। अगर दूसरी एक चीज़ है, अगर मान लीजिए बकरी ग्याभिन नहीं है और वो जो वाइट सा कुछ लिक्विड गिरा रही है तो उसका क्या कारण है? पहली बात तो अगर आपने उसकी डिवॉर्मिंग नहीं करवाई है और फिर मान लीजिए बकरी हीट पे आती है ऐसे टाइम पे, जैसे कि मान लीजिए बकरी ग्याभिन नहीं है और वाइट कुछ गिरा रही है तो इसका मतलब है कि वो कुछ एक दो दिनों में क्रॉस होने वाली है, आपको उसको बकरे को दिखाना होगा। ये कुछ चीज़ें होती है। आप इस कारण को कैसे ठीक कर सकते हो ये भी बहुत देखना ज़रूरी है। ये ये जो प्रॉब्लम है इसको हमने बिल्कुल ठीक किया था और इसके अंदर आप क्या दोगे ऐसा कि उससे वो बकरी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका गॉड फार्मिंग केयर यानी बकरी पालन के इस वाले चैनल पे एक न्यू video के साथ।
नमस्कार बिल्कुल ठीक हो
दोस्तों आज के इस वाले video में जो है हम लोग जानने वाले हैं कि अगर ग्याभिन बकरी है वो कुछ वाइट सा लिक्विड अगर फेंक रही है, मान लीजिए दो महीने की तीन महीने की, ऐसा ही प्रॉब्लम जो है हमारे व्हाट्सएप पे काफ़ी दिनों से मैसेजेस आ रहे हैं कि भाई इस वाले टॉपिक पे video बनाओ या फिर इस इस वाले कारण के बारे में आप जो है डिटेल से जानकारी बताओ, ऐसा क्यों होता है। तो ये चीज़ों के ऊपर हम बात करने वाले हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, उसके साथ बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि बकरी पालन से जुड़ी हुई जानकारी हम हमेशा से इस वाले चैनल पे अपलोड करते होते हैं। तरीका यह है कि आपको लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दबाना है, उसके बाद बेल आइकन दिखेगा आपको, वो दबाना है, वो ऑल ऑल पे सिलेक्ट कर देना है। इससे होगा ये कि जो हमारी video है अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और सही टाइम पे आपको जानकारी मिलती रहेगी। तो जो दोस्तों जो आज का टॉपिक है उसके ऊपर हम ध्यान देते हैं। तो ये जो ग्याभिन बकरी के अंदर ये होता है कि अगर ग्याभिन बकरी है तो उसके अंदर अचानक से वाइट सा लिक्विड गिरता है, तो ये सब प्रॉब्लम होती क्यों है और इसका क्या इलाज है, सारी कुछ चीज़ें आपको इस वाले video में देख के बताने वाला हूँ मैं। तो video को जो है आप लास्ट तक देखिए। तो चलिए दिखाते हैं आपको ऐसा क्यों होता है। तो सबसे पहले दोस्तों आज जो आपके स्क्रीन पे बकरी दिख रही है दोस्तों, ये बकरी लगभग तीन महीने दस दिन की ग्याभिन है और ये प्रॉब्लम हुआ है इसके अंदर की जो वाइट सा लिक्विड कुछ फेंक रही है करके, तो ये पाया गया है। जैसे कि भाई का मैसेज आया था कि ये प्रॉब्लम हुई है हमारे फार्म पे, जो ग्याभिन बकरी है वो इस तरीके से लिक्विड गिरा रही है। तो सेम प्रॉब्लम जो है हमारे फार्म पे हुआ है, हमने क्या इलाज किया है इसका। तो इसके अंदर जो है अगर ऐसा प्रॉब्लम होता है तो दो चीज़ें आपको नोट करनी है। पहली तो चीज़ ये है कि अगर बकरी ग्याभिन है कि नहीं है वो पहले आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाए। अगर ग्याभिन है ऐसा कुछ गिरा रही है तो इसके दो कारण हो सकते हैं, या फिर इसके पेट में कुछ इन्फेक्शन हो गया है, वो बच्चा गिराने वाली है, ये दो चीज़ें हो सकती है, दो कारण है, दो कारण की वजह से ये प्रॉब्लम होती है। अगर दूसरी एक चीज़ है, अगर मान लीजिए बकरी ग्याभिन नहीं है और वो जो वाइट सा कुछ लिक्विड गिरा रही है तो उसका क्या कारण है।
पहली बात तो अगर आपने उसकी डिवॉर्मिंग नहीं करवाई है और फिर मान लीजिए बकरी हीट पे आती है ऐसे टाइम पे, जैसे कि मान लीजिए बकरी ग्याभिन नहीं है और वाइट कुछ गिरा रही है तो इसका मतलब है कि वो कुछ एक दो दिनों में क्रॉस होने वाली है, आपको उसको बकरे को दिखाना होगा। ये कुछ चीज़ें होती है। एक ग्याभिन बकरी और एक pregnant और एक नॉन pregnant बकरी में ये होता है, ये दो कारण होते हैं। अगर आप इस कारण को कैसे ठीक कर सकते हो ये भी बहुत देखना ज़रूरी है। ये ये जो प्रॉब्लम है इसको हमने बिल्कुल ठीक किया था और इसके अंदर आप क्या दोगे ऐसा कि उससे वो बकरी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो इसके अंदर आपको देना पड़ेगा मात्र 25 ग्राम आपको लेना है मेहंदी। जो मेहंदी आती है सूखा सूखे पत्ते होते हैं मेहंदी के, तो वो आपको 25 ग्राम देने हैं। उसके बाद जो है आपको देना है मैदा 25 ग्राम, उसके बाद आपको साथ में देना है देसी घी 25 ग्राम, उसके बाद आपको साथ में देना है गुड़ देना है 15 ग्राम। ये सभी चीज़ों का आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप कुछ भी करके इसको जो है उसके पेट में जाना चाहिए, ऐसा करके आपको खिलाना है। तो ये मैंने खिलाया है, सिर्फ मेरे को 24 घंटे में इसका रिजल्ट मिला है बिल्कुल ज़बरदस्त। तो मैंने ये तीन दिन के लिए खिलाया है फ़िलहाल। तो ये सारी चीज़ें मेरे फार्म पे ऑलरेडी अवेलेबल थी, मैं रखता था, इस चीज़ की जानकारी मेरे को थी, लेकिन मैंने अभी तक ये प्रॉब्लम मैंने फेस नहीं किया था। और अभी जो प्रॉब्लम हुआ है तो बिल्कुल सॉल्व किया है, आपके सामने रिजल्ट भी है, आप साफ देख सकते हो। ये इसको ये जो है बिल्कुल ठीक भी हो गया है। मेरे को सिर्फ 24 घंटे का समय लगा है इस चीज़ को समझ के ट्रीटमेंट करके इसको ठीक किया गया है। बाकी इसको और कुछ चीज़ें दिए नहीं है क्योंकि बकरी pregnant है तो इसको इसके अंदर कुछ इंजेक्शन दवाइयाँ वगैरह चीज़ें नहीं यूज़ की है। फ़िलहाल ये देसी नुस्खे से ही काम चलाया है। तो कैसा लगा दोस्तों आपको ये देसी नुस्खा? और आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, video अच्छा लगा है तो video को लाइक कर दीजिए। दोस्तों bakripalan से जुड़ी हुई चीज़ें हम चैनल के ऊपर video के माध्यम से बताते रहते हैं। वैसे हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है जिसके अंदर हम bakripalan से मिली जुड़ी हुई जानकारी जो है वहाँ पे शेयर करते रहते हैं, तो आप वहाँ पे ज्वाइन हो सकते हो। फ़िलहाल दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।